नमस्ते यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यदि आप पीएफ मेंबर हैं तो आपका एक या एक से अधिक कंपनी में जब भी आप जॉब करते हैं तो आपका जो पीएफ है फंड वो अलग अलग कंपनी में अलग अलग जगह पे जमा होता है। दोस्तों आपका पीएफ का UAN number, universal account number जो है वो एक ही रहता है, लेकिन आपका अदर अदर कंपनी में जब आप जॉब करते हैं अलग अलग कंपनी में तो वहाँ पर आपका मेंबर आईडी जो है वो चेंज हो जाता है। तो उन सभी मेंबर आईडी का आपको एक खाते में मर्जर करना है एक मेंबर आईडी आईडी के साथ में। तो दोस्तों कैसे करना होता है, जिसे हम बोल सकते हैं PF transfer. तो दोस्तों PF transfer कैसे करना है, दोस्तों वन बोल सकते हैं वन मेंबर वन पीएफ, दोस्तों ये भी आप बोल सकते हैं। दोस्तों कैसे करना है इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, तो बने रहिए आप हमारे साथ में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं कि यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप पहले से सब्सक्राइब किए हुए हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और चलिए दोस्तों बिना किसी वेस्ट टाइम को आपको लेके चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और वहां पर आपको प्रोसेस बताते हैं कि कैसे आपको अपना पीएफ को ट्रांसफ़र क्लेम करना है। पीएफ खाते को एक खाते से दूसरे खाते में ट्रांसफ़र करने के लिए आपको क्या करना होता है, आपको अपने मोबाइल में यहाँ पर कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में आपको यूएन लॉगिन करके लिख के सर्च करना है, या फिर आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से आकर के डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इसके बाद आपको यूएन प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की जो वेबसाइट है, यहाँ पर यूएन का पोर्टल आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसा कि आपके सामने ओपन हो रहा है। इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि यहाँ पर थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है साइड में, और इसके बाद आपको नीचे की तरफ जाना है और अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट कर देना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल है पूरी तरह कंप्यूटर पीसी की तरह वर्क करेगा। इसके बाद आपको क्या करना होता है कि यहाँ पर अपना यूएन नंबर और पासवर्ड और कैप्चा कोड डाल करके आपको साइन इन पर क्लिक करके साइन इन कर लेना है। इसके बाद आपका यूएन आपके सामने ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको कोई अलर्ट दिखाई देगा तो इसको आपको लेटर कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना होता है कि यहाँ पर आपको कई ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जिसमें आपको home, view, manage account and online services, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इसमें आपको क्या करना होता है कि आपको सिंपली क्या करना है, ऑनलाइन सर्विसेज वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कई चार ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, क्लेम, फॉर्म 31, 19, 10 सी और 10 डी। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो आपको फॉर्म जो दिख रहा है आपको नीचे की तरफ कॉलम, सॉरी, इसमें आपको क्या करना होता है, यहाँ पर one member one PF account, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। फॉर्म, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाता है कि यहाँ पर ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट करके आपको मिल जाता है। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा हिस्ट्री आपके सामने ओपन हो जाएगा कि कहाँ कहाँ आपने जॉब किया हुआ है, तो वो सारी डिटेल आपको प्रीवियस एंड करंट दिखाई दे जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको दिखाई देगी, उसके नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको detail of present account which Transfer will be attached, मतलब यहाँ पर जितने भी हैं वो आपको दिखाई दे जाता है कि आप कहाँ पर जॉब कर रहे हैं वो आपको दिखता है। इसके बाद नीचे की तरफ आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको प्रीवियस और आपको दिखाई दे जाता है। तो आप इसके बाद दोस्तों आपको प्रीवियस एम्प्लॉय सेलेक्ट करने के बाद आपका यहाँ पर यूएन नंबर डालने के बाद आपको गेट डिटेल पर जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एस्टेब्लिश नंबर आपको सिलेक्ट करना है कि जहाँ भी कंपनी में आपने जॉब किया हुआ है, तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे आप सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाती है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना होता है कि यहाँ पर आपको नीचे की तरफ अपना पहचान सत्यापित करनी है और इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेना है जहाँ जाके आपने जॉब किया हुआ है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे की तरफ आप जाएंगे तो यहाँ पर ओटीपी के द्वारा आप यहाँ पर अपना आधार लिंक मोबाइल नंबर है जो भी उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। लिंक सत्यापित हो गया और इसके बाद गेट ओटीपी आपको कर लेना है। तो यहाँ पर मैं गेट ओटीपी पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो कि आपका आधार कार्ड के साथ में लिंक है और आपका यूएन नंबर के साथ में लिंक है, उस पर आपको एक ओटीपी मिल जाएगा। तो ओके पर क्लिक कर दें। इसके बाद ओटीपी आपके यहाँ पर आ जाएगा जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ में लिंक होगा। यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करते हैं और उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ ओटीपी को। तो मैंने ओटीपी को डाल दिया और इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर सबमिट कर दिया है। इसके बाद क्या होगा कि आपका जो ट्रांसफ़र है वो स्टेटस आप यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं कि आपका स्टेटस जो है वो डाल दिया गया है। और इसके बाद आप अपना जो भी क्लेम है वो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। कुछ दिनों के बाद में आपका जो PF है वो पुरानी कंपनी से आपके करंट प्रेजेंट अकाउंट में आ जाता है। तो इस तरीके से आप अपना PF का जो पैसा है वो उसको आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने प्रीवियस कंपनी से करंट कंपनी में जहाँ पर अभी आप जॉब कर रहे हैं।
दोस्तों इस तरीके से आप अपने PF खाते को दोस्तों एक खाते से दूसरा खाते में पैसा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलता है कुछ नेक्स्ट वीडियो के साथ में।